Hello Friends, मैं डॉक्टर स्मिता आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सभी के साथ बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस करूंगी। उस प्रॉब्लम का नाम है Hair Fall. Hair Fall आजकल बहुत हो रहा है और हर कोई इसको एक्सपीरियंस कर रहे हैं डे टू डे लाइफ में। तो how to get rid of that hair fall with this some homeopathic medicine, उसके बारे में मैं आपको डिस्कस करूंगी, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी और uh, मेरे एक्सपीरियंस भी आपके साथ शेयर करूंगी। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, मेरे साथ बने रहिए एंड तक। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को and hit the bell icon. By that you can get the notification of my updated video. So let's start the video. दोस्तों, Hair Fall आजकल का बहुत ही ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम है, ये हर कोई आजकल फेस कर रहा है और ये Hair Fall इतना ज़्यादा कॉमन है कि ये बच्चों में भी आजकल दिखाई देने लगा है। तो Hair Fall हमारा डेली डेली बेसिस में अगर 50 to 100 strands of hair अगर गिरता है वो नॉर्मल है। Hair Fall करेगा then only उस जगह पे नया हेयर ग्रो करेगा। तो ये लेकिन प्रॉब्लम वहां डेवलप होता है जहां पे हेयर लॉस बहुत ज्यादा होता है in compare to hair growth. तो हम इसको समझने से पहले पहले हम जानते हैं हमारा हेयर कैसे ग्रो करता है। हमारा हेयर थ्री स्टेज में ग्रो करता है। पहला स्टेज है ग्रोथ फेज, सेकेंड स्टेज है रिग्रेशन स्टेज, थर्ड स्टेज है रेस्टिंग स्टेज और the shedding stage. The growth phase में क्या होता है, इसका इस ग्रोथ फेज का लाइफ स्पैन है थ्री टू फाइव इयर्स और हमारे टोटल 85 टू 90 परसेंट जो बाल रहते हैं स्काल्प में, उसमें से 85 टू 90 परसेंट बाल इसी ग्रोथ फेज में ही रहते हैं। और due to this activeness of this phase हमारा बाल ग्रो करता है। ये हमारा बहुत ही एक्टिव फेज रहता है और बाल इसमें से ही बहुत ज्यादा ग्रो करता है। हमारा नेक्स्ट फेज हो गया दोस्तों रिग्रेशन फेज। रिग्रेशन फेज का लाइफ स्पैन रहता है 10 to 20 days and 1 to 3 percent of total hair इसी स्टेज में रहते हैं। रिग्रेशन स्टेज में जो हेयर फॉलिकल है वो एट्रोफाइड हो जाते हैं। हेयर फॉलिकल सभी एट्रोफाइड होने के वजह से हेयर ग्रोथ रेस्ट्रिक्ट हो जाता है और कोई ग्रोथ नहीं रहता। इसका जो हेयर ग्रोथ स्टॉप हो जाता है एंड ये 10 टू 20 डेज तक रहता है रिग्रेशन फेज। उसके बाद हमारा शेडिंग स्टेज या फिर रेस्टिंग स्टेज आ जाता है। शेडिंग एंड रेस्टिंग स्टेज हमारा 5 to 10 percent of total hair का जो हेयर रहता है टोटल हेयर का, उसका फाइव टू टेन परसेंट इसी स्टेज में रहता है और ये अराउंड थ्री मंथ्स तक रहता है। उसके बाद बाल झड़ जाता है। प्रॉब्लम वहां डेवलप होता है जहां पे जो resting phase is more than growth phase. अगर रेस्टिंग फेज ज्यादा रहता है, ग्रोथ फेज कम रहता है, देन हमारा हेयर लॉस ज्यादा होता है एंड हमारा स्काल्प थिन हो जाता है और हमारा जो ये साइकिल है growth phase then regression phase and resting phase, वो फुलफिल नहीं हो पाता है। Hair Fall का बहुत सारे प्रॉब्लम कॉजेस रहते हैं। वो आ, हमारा मेन कॉज रहता है हमारा टेंशन। अगर हमारा स्ट्रेस हार्मोन बहुत ज़्यादा होता है और स्ट्रेस होने के वजह से हमारे स्ट्रेस हार्मोन बहुत ज़्यादा गिरते हैं तो हमारे स्ट्रेस के वजह से Hair Fall बहुत ज़्यादा रहता है। अगर हम डिप्रेशन में रहते हैं, टेंशन में रहते हैं, हमारा Hair Fall बहुत ज़्यादा रहता है। ये बहुत ही ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम है। उसके बाद अगर हमें कोई बीमारी होती है, जैसे आ, कोई फीवर होता है, कोविड का फीवर हो गया या फिर हमारा dengue fever, malaria fever, typhoid fever, ऐसा कुछ फीवर होता है, देन उसके बाद हमारा Hair Fall बहुत ज़्यादा रहता है फीवर के वजह से। आफ्टर द फीवर हमारा Hair Fall ये बहुत ही ज़्यादा कॉमन है। कोई भी बैक्टीरियल वायरल फीवर हो उसके बाद हमारा हेयर लॉस होता है। हमारा थर्ड कॉजेस है कुछ हार्मोनल चेंजेस अगर हमारे बॉडी में रहते हैं, जैसे हमारा थायराइड का इश्यू हो गया या फिर हमें डायबिटीज हो गया या फिर कोई और हार्मोन इश्यू रहता है तो उसके वजह से भी हमारा Hair Fall रहता है। अगर हमारे स्काल्प में कोई प्रॉब्लम है, जैसे डैंड्रफ हो गया या फिर हमारा लाइकेन प्लानस हो गया या फिर एक्जिमा हो गया या फिर हमारा स्काल्प सोरियासिस हो गया, ये सभी सिम्टम्स रहता है, ये सभी बीमारी रहती है अगर हमारे स्काल्प में, तो भी हमारा Hair Fall होता है। उसके अलावा खाने में अगर हमारा प्रोटीन इंटेक कम रहता है, आयरन कम रहता है, कैल्शियम का मात्रा कम रहता है डाइट में, तो हमारा Hair Fall होता है। अगर हमारी पानी बहुत मात्रा कम रहता है बॉडी में, देन ऑल्सो Hair Fall रहता है। अगर हमारा नींद पूरी नहीं होता है, स्लीप इम्प्रॉपर स्लीप रहता है, then also will face this hair loss issue. अगर हम कोई स्टीरॉयड लेते हैं, कुछ मेडिसिन लेते हैं और कुछ हमारा जैसे केमोथेरेपी या फिर रेडियोथेरेपी होता है, तो इसके वजह से भी हमारा Hair Fall होता है। तो ये सभी हो गया normal causes of hair fall. तो हम how to get rid of this situation, हम कैसे उस सिचुएशन से मुक्ति पाएंगे?
दोस्तों, हमारा होम्योपैथी Hair Fall और इस सिचुएशन में बहुत ही अच्छा काम करता है, इफेक्टिवली काम करता है और बहुत फास्ट काम करता है। मैं मेरा एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर रही हूँ दोस्तों।
दोस्तों, मैं आपके साथ मेरे एक पेशेंट का Hair Fall इशू जो था वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। वो एक मेल पेशेंट थे और उनका एज 18 इयर्स था। उनको एलोपेसिया एरिएटा था। एलोपेसिया का मतलब है दोस्तों हमारा प्याची प्याची हेयर लॉस होना। ये जो हेयर लॉस है एक सर्कुलर पैच होके बाल सभी निकल आता है हमारे स्काल्प से, उसको हम एलोपेसिया बोलते हैं। ये एलोपेसिया का एग्जैक्ट कॉज नहीं होता, मालूम नहीं है, लेकिन वो शायद अगर कुछ फूड में इशू रहे, कुछ डेफिशिएंसी रहा या फिर टेंशन के वजह से एलोपेसिया हो सकता है। तो ये आप देख सकते हैं दोस्तों, ये बिफोर का ट्रीटमेंट, बिफोर का ये फ़ोटो है, कैसे पूरा फ्लू फुल क्लीन होके सर्कुलर मैनर में बाल उठ गया है। और ये फ़ोटो है दोस्तों one and half months after the treatment. आप देख सकते हैं उसी एरिया में कैसे धीरे धीरे बाल ग्रो कर रहा है after one and half months of the treatment. ये जो नेक्स्ट फ़ोटो है इसमें आप देख सकते हैं ये फुल बाल ग्रो कर गया और ये फुल उनका जो भी एलोपेसिया था स्काल्प में चार पांच जगह में था, वो सभी में बाल आ गया है। और ये within three months of treatment में वो सभी ठीक हो गया, उनका जो भी प्रॉब्लम था। तो होम्योपैथिक मेडिसिन अगर rightly selected and right potency में दिया जाता है, वो मेडिसिन मैजिक करता है कोई भी डिजीज़ के ऊपर। तो मैंने आपका ये बिफोर एंड आफ्टर उनका ट्रीटमेंट एलोपेसिया का मैंने आपके साथ शेयर किया।
कुछ मेडिसिन मैं आपके साथ शेयर करती हूँ दोस्तों, जिससे हमारा हेयर में ग्रोथ आए, हमारा हेयर लॉस कम हो जाए, हमारे अगर हेयर में कुछ स्कैल्प में अगर कुछ डैंड्रफ है या फिर कुछ प्रॉब्लम है, कुछ एक्जिमा है या फिर कुछ लाइकेन प्लानस ऐसा कुछ प्रॉब्लम है तो वो भी ठीक हो सकता है होम्योपैथिक मेडिसिन से। लेकिन मेरी सलाह ये रहेगी दोस्तों, आप किसी नज़दीकी होम्योपैथिक डॉक्टर से मिले जिससे आपके केस टेकिंग अच्छी तरह से हो पाए, इंडिविजुअलाइजेशन अच्छी तरह से हो पाए और आपको प्रॉपर मेडिसिन मिले जिससे आपको इमीडिएटली और बहुत ही कम दिन में आपका Hair Fall रुक जाए या फिर स्काल्प में कुछ इशू हो वो ठीक हो जाए। हम बहुत बहुत अच्छे मेडिसिन होम्योपैथिक में देते हैं, तो होम्योपैथी में कुछ मेडिसिन मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। हमारा मेडिसिन है दोस्तों थूजा। थूजा बहुत ही अच्छा मेडिसिन है, वो बहुत ही अच्छा काम करता है। थूजा अगर आप वो आपके हेयर में अगर स्कैल्प में डैंड्रफ है या फिर आपके हेयर बहुत ज़्यादा ड्राई है, बहुत Hair Fall है, तो ये हेयर ग्रोथ करने में, हेयर को इम्प्रूव करने में हेल्पफुल होता है and quality of the hair को भी इम्प्रूव करता है। तो Thuja बहुत ही अच्छा मेडिसिन है हमारे होम्योपैथी में। Thuja 200 अगर आप दिन में दो बार लेते हैं तो आपका ये बीमारी ठीक हो सकता है। हमारा नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों फॉस्फोरस। फॉस्फोरस हम उस कंडीशन में देते हैं जहां पे आपका bunch bunch of hair fall हो, पूरा जब आप हाथ टच करें या फिर कोम्ब करें पूरा फुल बंच ऑफ हेयर आपका फॉल हो और आपको बाल्डनेस दिखे, आपके जो हेयर लाइन से वो पीछे जाना शुरू हो जाए, आपके वर्टेक्स में या फिर आपके जो बैक साइड में पैच पैच हेयर आए या फिर एलोपेसिया इरेक्टा दिखाई दे, तो इस कंडीशन में फॉस्फोरस बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। अगर आपको डैंड्रफ का इशू है वो फॉस्फोरस भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। अगर क्लाइमेट के वजह से आप एक क्लाइमेट में रहते थे, एक तरह का पानी आप यूज करते थे, लेकिन आपका क्लाइमेट चेंज हो गया, अगर आप ट्रांसफर होके किसी दूसरे जगह पे आ गए, पानी चेंज हो गया, क्लाइमेट चेंज हो गया, तो इसके वजह से अगर आपका Hair Fall रहता है तो आप फॉस्फोरस ले सकते हैं दोस्तों। फॉस्फोरस इस बीमारी Hair Fall का इस सिचुएशन में बहुत अच्छा काम करता है। तो फॉस्फोरस अगर 200 आप दिन में दो बार लेते हैं तो आपका Hair Fall रुक जाएगा और जो भी प्रॉब्लम है वो रुकेगा और हेयर न्यू ग्रोथ वो आ जाएगा। आपको वन मंथ के अंदर आपको ग्रोथ होना चालू हो जाएगा। हमारा नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों लाइकोपोडियम। लाइकोपोडियम हम उस कंडीशन में देते हैं जहां पे हमें आ, आ, वो पढ़ाई बहुत ज़्यादा करने के बाद या फिर बहुत ज़्यादा स्टूडियस है पर्सन, जैसे डॉक्टर हो गया, इंजीनियर हो गया या फिर साइंटिस्ट हो गया, जो बहुत ज़्यादा पढ़ाई करते हैं, पढ़ाई करते करते वो बाल सभी झड़ गए, तो इसके कारण अगर बाल झड़ते हैं तो लाइकोपोडियम बहुत ही अच्छा काम करता है। और लाइकोपोडियम मेल पेशेंट में बहुत ज़्यादा अच्छा काम करता है। आ, अगर आपको गैस्ट्रिक इशू है, गैस्ट्रिक के वजह से अच्छे से खाना ना खाने के वजह से अगर आपका Hair Fall रहता है तो भी, भी ये बहुत अच्छा काम करता है। तो लाइकोपोडियम अगर 200 दिन में दो बार लेते हैं तो आपका Hair Fall रुक जाता है। हमारा नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों Acid flour. Acid flour बहुत ही अच्छा मेडिसिन है, होम्योपैथी में माना जाता है और ये हम उस कंडीशन में देते हैं जब आप किसी बीमारी के बाद आपका Hair Fall स्टार्ट हुआ। अगर आप कोविड के बाद स्टार्ट हुआ है या फिर आपको टाइफाइड के बाद आपका Hair Fall स्टार्ट हुआ है, तो एसिड फ्लोर बहुत अच्छा काम करता है। Acid flour 30 अगर आप दिन में तीन बार लेते हैं तो आपका Hair Fall रुक जाता है। उसी हिसाब से एसिड फॉस बहुत अच्छा काम करता है Hair Fall में। एसिड फॉस हम उस कंडीशन में देते हैं जब आप कोई क्रॉनिक बीमारी से जूझ रहे हैं, आफ्टर the chronic fever या फिर क्रॉनिक इलनेस, उसके बाद अगर आपका Hair Fall रहता है तो एसिड फॉस 30 अगर आप लेते हैं दिन में तीन बार तो आपका Hair Fall रुक जाएगा। और हमारा बहुत ही अच्छी मेडिसिन है दोस्तों सेपिया। सेपिया अगर कुछ आपका हार्मोनल इम्बैलेंस रहे, आपका पीरियड ठीक से ना रहे, आपका थायराइड का प्रॉब्लम है या फिर ऐसा कुछ हार्मोनल इश्यू आपके बॉडी में है जिससे जि, जिसके चलते आपका Hair Fall बहुत ज़्यादा रहता है, तो आप सेपिया ले सकते हैं। Sepia 200 अगर आप लेते हैं तो आपका Hair Fall रुक जाएगा। हमारा नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों Natrum mur. Natrum mur हम उस कंडीशन में होता है जो female after the child birth और ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी अगर Hair Fall रहता है, उस कंडीशन में हम Natrum mur देते हैं। उसमें क्या होता है दोस्तों, हमारा जो फ्रंटल हेयर लाइन है उसमें से हमारा बाल पीछे पीछे जाने लगता है, तो ये Natrum mur बहुत अच्छा काम करता है अगर ऐसा आपका Hair Fall रहता है और आफ्टर द डिलीवरी आपको ये फे, आप फेस कर रहे हैं ये वाला Hair Fall, तो आप Natrum mur ले सकते हैं। अगर आपको आयरन डेफिशिएंसी की वजह से Hair Fall होता है तो ये Natrum mur बहुत ही अच्छा काम करता है और Natrum mur फीमेल पेशेंट में बहुत अच्छा काम करता है। अगर ये सभी सिम्टम्स आपके पास है तो आप Natrum mur ले सकते हैं। Natrum mur 200 अगर दिन में दो बार लेते हैं तो आपका Hair Fall रुक जाएगा। इस तरह से हमारा मेजेरियम रहता है दोस्तों। मेजेरियम अगर स्काल्प में आपको इची फील होता है, इसके साथ स्काल्प में एक्जिमा है या फिर सोरियासिस है, तो मेजेरियम आप ले सकते हैं। Mezerium 30 अगर दिन में दो बार लेते हैं तो आपका Hair Fall रुक जाएगा। ये कुछ मेडिसिन आपके साथ मैंने शेयर किया दोस्तों। ये सभी मेडिसिन को आपको नहीं लेना है, लेकिन आपका जो जो सिम्टम्स मैंने बताई, अगर आपके पास वही वही सिम्टम्स रहता है तो अकॉर्डिंग टू द सिम्टम्स आप ये सभी मेडिसिन ले सकते हैं मेरे बताए हुए। लेकिन अगर आप किसी होम्योपैथिक नज़दीकी, आपके नज़दीकी होम्योपैथिक डॉक्टर से मिलते हैं तो आपका केस टेकिंग अच्छी तरह से हो पाएगा और आपको प्रॉपर मेडिसिन मिल सकता है, जिससे आपका Hair Fall बहुत जल्दी वो छूट जाएगा।
आशा करती हूँ दोस्तों मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगा है तो हिट द लाइक बटन। आप मुझे कमेंट कर सकते हैं दोस्तों, नीचे कमेंट सेक्शन में आप कुछ क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके क्वेरी को क्लियर करने की कोशिश करूंगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए and hit the bell icon, then you can get the notification of my updated video. Will meet in our next video. Till then eat healthy, stay healthy. Thank you.